आपके लिए लेके आ गया हूँ एक ऐसा गैजेट जिससे आप सिर्फ पंद्रह सौ रुपये में अपने iPhone की storage अपग्रेड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ पंद्रह सौ रुपये में अपने iPhone की storage आप अपग्रेड कर सकते हैं। जिस डिवाइस के बारे में दोस्तों आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ, आप में से बहुत से लोगों को इस डिवाइस के बारे में नहीं पता होगा, या हो सकता है बहुत से लोगों को पता भी हो, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों आप में से बहुत से लोग इस डिवाइस के बारे में नहीं जानते होंगे। iPhone iPhone के बारे में दोस्तों आप सबने सुना ही होगा, वर्ल्ड की most leading and profit making company है इन द मोबाइल सेगमेंट. और आज मैं दोस्तों आपसे बात करने वाला हूँ iPhone के storage के बारे में।
कैसे हैं आप लोग? My name is Sandeep and you watching call me sir.
तो आप दोस्तों मेरे साथ बने रहिए वीडियो में। ये वीडियो iPhone यूज़र्स के लिए बहुत कमाल की होने वाली है। iPhone यूज़र्स के लिए वीडियो ब्लास्ट होने जैसा कि आप सब दोस्तों जानते ही हैं iPhone की storage को अपग्रेड करना कितना मुश्किल है। मुश्किल इन द सेंस काफ़ी कॉस्टली है। iPhone की storage बेसिकली आप तीन तरह से अपग्रेड कर सकते हैं। फर्स्ट, आप U S B three to camera adapter buy कीजिए, जो आपको तीन से चार हज़ार रुपये कॉस्टली पड़ता है। सेकंड, आप आई क्लाउड परचेज़ कीजिए, आई क्लाउड storage परचेज़ कीजिए, तो आई क्लाउड storage भी आपको सात सौ से आठ सौ रुपये महीना देना पड़ता है। और थर्ड दोस्तों, आप अपना फ़ोन अपग्रेड कीजिए, जो दोस्तों बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं रहता है। तो आज दोस्तों मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ एक ऐसा गैजेट जिससे आप इन तीनों चीज़ों के खर्चे से बच सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए आपको दिखाता हूँ सीधा गैजेट।
तो ये है गाइस हमारा वाई डिस्क गैजेट। जी हाँ गाइस, इसका नाम है वाई डिस्क और ये एक छोटा सा स्मॉल सा डिवाइस है जो आपके iPhone की storage को 256GB तक एक्सटेंड कर देगा या अपग्रेड कर देगा। तो बहुत ही कमाल का गाइस ये गैजेट है। मुझे गाइस इसे यूज़ करते हुए सिक्स मंथ्स हो गए और मुझे अभी तक इसमें कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं आई है। ये गाइस सिल्वर मटेरियल में काफ़ी हार्ड बिल्ड है। ये गाइस कितनी बार भी आपसे गिर जाए, कहीं भी गिर जाए, इसे जल्दी दोस्तों कुछ भी होने वाला नहीं है। काफ़ी सॉलिड मटेरियल से बना हुआ है। और ये है गाइस हमारा iPhone 12। आज हम इसी के साथ आपको वाई डिस्क यूज़ करके दिखाने वाले हैं। वाई डिस्क को यूज़ करने के लिए गाइस सबसे पहले आपको ऐप स्टोर पे जाना होगा। यहाँ पे आप सर्च बार में सर्च कीजिए वाई डिस्क। यहाँ पे गाइस आपको दो ऐप्स मिलेंगी, एक वाई डिस्क और एक वाई डिस्क प्रो। आपको गाइस वाई डिस्क इंस्टॉल करनी है। वाई डिस्क प्रो के लिए दूसरा गैजेट आता है, उसमें हमें कुछ प्रो फीचर्स मिल जाते हैं, लेकिन वो होता भी बहुत कॉस्टली है। एक तो गाइस आप इस तरह से ऐप को download कर सकते हैं, और अगर गाइस आपको ऐप ऐप स्टोर में नहीं मिल रही है तो आपको दूसरा तरीका भी बता देता हूँ। आप ऐप को हमारे वाई डिस्क के बारकोड से स्कैन करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। आप गाइस सबसे पहले iPhone का कंट्रोल पैनल खोलिए, उसमें से गाइस आप बारकोड रीडर ओपन कीजिए और वाई डिस्क के ऊपर जो बारकोड है उसे गाइस आप स्कैन कीजिए। ये गाइस आपको सीधा वाई डिस्क की ऐप पे ले जाएगा। तो गाइस ऐप को कैसे डाउनलोड करना है ये तो आपको पता लग ही गया। अब गाइस मैं आपको इसे यूज़ करके दिखाता हूँ कैसे हम वाई डिस्क को अपने फ़ोन पे ओपन करेंगे। अभी guys USB not plugged in दिखा रहा है, तो चलिए गाइस यूएसबी को प्लग इन करते हैं लाइटनिंग कनेक्टर के थ्रू। यहाँ पे गाइस हम अपने लाइटनिंग पोर्ट में ये वाई डिस्क का लाइटनिंग कनेक्टर इंसर्ट करेंगे। हमारी ऐप गाइस ओपन ही है, कुछ ही सेकंड्स में ये डाटा रीड कर लेगा। इसमें गाइस आप रीड एंड राइट दोनों काम कर सकते हैं। देखिए गाइस हमारी यूएसबी लोड हो चुकी है, तो इसे आपको कंफर्म कर देना है गाइस। तो इसमें गाइस यूएसबी और इंटरनल दोनों आपको दे रखे हैं। यूएसबी हमारे वाइट डिस्क की मेमोरी है और इंटरनल गाइस हमारे iPhone की मेमोरी है। हम अगर वाइट डिस्क को डायरेक्ट प्लग इन भी करेंगे तो भी ये ऐप को अपने आप ही खुद ब खुद ओपन कर लेगा। ये देखिए गाइस मैसेज पॉप आउट हो गया है, Y disk would like to communicate with the iOS device flash drive. तो गाइस इसे हम अलाउ कर देंगे। तो गाइस मैसेज हमारा पॉप आउट हो गया है, the USB data has been loaded. हमारा डाटा लोड हो चुका है। अभी आप कॉपी या पेस्ट कर सकते हो और वाइस वर्सा। गाइस सबसे ऊपर यूएसबी और इंटरनल दो ऑप्शंस मिलते हैं हमें। यूएसबी में हमारी वाइट डिस्क की फ़ोटोज़, वीडियोज़, ऑल डॉक्यूमेंट्स, म्यूज़िक सब हैं। और इंटरनल में गाइस हमारे iPhone की storage है। वाई डिस्क ऐप में गाइस सबसे लास्ट में सेटिंग्स की ऑप्शन अवेलेबल है। सेटिंग्स में आप जाएंगे गाइस तो यहाँ पे ये देखिए गाइस 250 GB total free space हमें मिलती है। वाई डिस्क में गाइस हमें इंक्रिप्शन की ऑप्शन भी मिलती है। आप इसमें टच आईडी भी इनेबल कर सकते हैं और अपना पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं। तो गाइस पंद्रह सौ रुपये में और क्या चाहिए यार। सैंड डिस्क, आई ड्राइव सब तीन तीन हज़ार रुपये में चौंसठ जी बी पेन ड्राइव बेच रहे हैं एम फाइव सर्टिफाइड। अब इसका गाइस मुझे पता नहीं है ये एम फाइव सर्टिफाइड है या नहीं है, लेकिन गाइस वर्क प्रॉपरली करती है। सेटिंग्स के बाद सेकंड गाइस हमें बैकअप की ऑप्शन मिलती है। बैकअप में गाइस सबसे पहले आप अपने कॉन्टैक्ट का बैकअप ले सकते हैं। सेकंड आप रिकवर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। रिकवर कॉन्टैक्ट्स मींस गाइस आप अपनी वाई डिस्क से अपने फ़ोन में कॉन्टैक्ट्स रिकवर कर सकते हैं जो आपने पहले अपने iPhone में स्टोर करके रखे हैं। और थर्ड ऑप्शन गाइस हमें एक्सपोर्ट फ़ोटोज़ की मिलती है, तो आप अपने iPhone की फ़ोटोज़ वाई डिस्क पे कॉपी कर सकते हैं। इसमें गाइज़ फ़ोटोज़ लिखा हुआ है, लेकिन फ़ोटोज़ के साथ साथ आप वीडियोज़ भी कॉपी कर सकते हैं। अभी के लिए गाइज़ मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, क्योंकि मेरा डाटा काफ़ी है तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। ये देखिए गाइज़ मैसेज भी पॉप आउट हो चुका है, फ़ोटो बैकअप कैंसल्ड। तो गाइज़ हर चीज़ के लिए प्रॉपरली वर्क कर रही है हमारी Y disk for iPhone. Third option guys हमें बैकअप के बाद मिलती है फाइल एक्सप्लोरर की। फाइल एक्सप्लोरर में गाइज़ टू ऑप्शंस मिलती है हमें, इंटरनल एंड यूएसबी। इंटरनल में गाइज़ आपको पता है हमारे iPhone का storage है और यूएसबी में गाइज़ आपको पता है हमारा वाई डिस्क का storage है। Third option guys file explorer के बाद इसमें है एम वाई माई की। फाइल एक्सप्लोरर और माई में गाइज़ हमें सेम ऑप्शंस मिलते हैं, इंटरनल एंड यूएसबी। दोनों ऑप्शंस गाइज़ बिल्कुल सेम है।
गाइज़ आपको फ़ोटोज़ भी ट्रांसफ़र करके दिखा देता हूँ कैसे आप अपने इंटरनल storage से अपने यूएसबी पे फ़ोटोज़ ट्रांसफ़र कर सकते हो। गाइज़ आपको ये थ्री डॉट्स की ऑप्शन दिख रही है। जब आप थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे तो गाइज़ आपको दो ऑप्शंस अवेलेबल होंगी, सिलेक्ट एंड कैंसिल। तो यहाँ पे गाइज़ आपको सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद गाइज़ सबसे नीचे तीन ऑप्शंस अवेलेबल होंगे। जो सबसे बीच में गाइज़ ऑप्शन है वो सोशल मीडिया शेयरिंग के लिए है। वाई डिस्क में गाइज़ आप एक्सटर्नल storage से भी अपने photos and videos social platforms पे शेयर कर सकते हैं। ये गाइज़ ऑप्शन मुझे सबसे अच्छा लगा। आप एक्सटर्नल storage प्लग इन कीजिए और डायरेक्टली अपने पेन ड्राइव से ही आप अपनी फ़ाइल सोशल मीडिया पे शेयर कर दीजिए या किसी को सेंड करनी है तो सेंड कर दीजिए। इसके बाद गाइज़ आफ्टर सेलेक्टिंग फ़ोटोज़ सबसे नीचे शेयरिंग के लेफ़्ट साइड में हमें जो ऑप्शन मिलती है उस पर उस पर जब आप गाइज़ क्लिक करेंगे तो आपको दो ऑप्शंस अवेलेबल होंगी, copy to USB and cancel. अगर गाइज़ आप अपनी फ़ोटोज़ कॉपी करना चाहते हैं तो कॉपी टू यूएसबी पे क्लिक कीजिए, अदरवाइज़ अगर नहीं करना चाहते तो कैंसिल कर दीजिए। ये ट्रांसफरिंग गाइज़ आप वाइस वर्सा कर सकते हैं, यूएसबी से इंटरनल में भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, इंटरनल से यूएसबी पे भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यूएसबी से मैं आपको गाइज़ पिक्चर ट्रांसफ़र करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले गाइज़ फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद सबसे नीचे गाइज़ लेफ़्ट साइड में सबसे फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको गाइज़ थ्री ऑप्शंस पॉपअप होंगे, copy to USB app, copy to photos and cancel. Copy to USB app पे क्लिक करने पे आपकी फ़ोटोज़ यूएसबी ऐप का जो फोल्डर है उसमें कॉपी हो जाएंगी और कॉपी टू फ़ोटोज़ करने पे आपकी फ़ोटोज़ डायरेक्ट iPhone के इंटरनल storage में सेव हो जाएंगी। और बाय मिस्टेक अगर आप वाई डिस्क को डायरेक्टली प्लग आउट भी कर देते हैं तो आपका डाटा करप्ट नहीं होगा। Don't worry about your data.
तो ये है गाइज़ हमारा वाई डिस्क गैजेट।
और ये डिवाइस दोस्तों डायरेक्ट प्ले एंड प्लग है, इसमें आपको कोई भी एक्सटर्नल केबल परचेज नहीं करनी है। और ये डिवाइस दोस्तों साइज़ में भी काफ़ी छोटा है, काफ़ी पॉकेट फ्रेंडली है, आप इजीली कहीं भी इसे कैरी कर सकते हो। दोस्तों एंड्रॉयड और iPhone में यही फ़र्क है। एंड्रॉयड में दोस्तों आप चाहे दस हज़ार रुपये के फ़ोन की स्टोरेज अपग्रेड कीजिए, चाहे आप लाख रुपए के फ़ोन की स्टोरेज अपग्रेड कीजिए। एंड्रॉयड में दोस्तों आपको दस हज़ार रुपये के फ़ोन की स्टोरेज अपग्रेड करने के लिए सिर्फ उसका अपग्रेड मॉडल 200 से 300 रुपये महंगा होता है। और अगर आप लाख रुपए का फ़ोन बाय कर रहे हैं तो उसका जो अपग्रेड मॉडल है स्टोरेज में वो आपको तीन से चार हज़ार रुपये महंगा पड़ता है। लेकिन iPhone में फंडा बिल्कुल अलग है। iPhone दोस्तों इंडिया में अलादीन के चिराग जैसा है, इसीलिए दोस्तों कंपनी हमसे डबल चार्ज करती है। तो वीडियो आपको दोस्तों कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो शेयर करें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye, जय हिंद, वंदे मातरम।